आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के YouTube चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। आज इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आपके किसी क्लाइंट को YouTube से कोई INCOME आ रही है तो उस पर GST का ट्रीटमेंट क्या होगा, क्या उसे GST में रजिस्ट्रेशन लेना है या रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, क्या उसे इनवॉइसिंग करनी है, GST उसे किस रेट से देना है, GST उसे कब देना है। तो अगर आपका कोई क्लाइंट है जो ये कहता है सर मुझे YouTube से INCOME आती है, तो उसके लिए प्रोविज़न क्या होंगे, इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, अगर अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करा दीजिए। बात करते हैं YouTube की INCOME की। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। लेट सपोज यहाँ पर कपिल जैन है, KJ Classes, जो कि एक प्रोप्राइटर है और उसे हर महीने YouTube से INCOME आती है लेट सपोज तीस हजार रुपये पर मंथ। अब ये INCOME जो है आईएनआर में तो नहीं आती, ये डॉलर्स में INCOME आती है। तो लेट सपोज किसी व्यक्ति को सौ डॉलर्स INCOME आई, तो क्या अब उसे GST में रजिस्ट्रेशन लेना है? तो इस बात को समझिए कि पहले अगर मैं YouTube को सर्विस दे रहा हूँ, ये मेरी क्या है, सर्विस है। सर्विस क्या, किस बात की है भाई? मेरी वीडियो है, मेरी वीडियो पे मेरा राइट है, उसके ऊपर आप अपने ऐड चला रहे हो, उस ऐड से INCOME आ रही है, तो मैंने आपको क्या दिया, राइट दिया है अपनी वीडियो पे ऐड चलाने का। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं YouTube को एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आपको मेरी इस सर्विस पे GST लगाना या नहीं लगाना, इस बात को समझ लो। जब मैंने YouTube को सर्विस दी, अब ये समझना कि मैं तो बैठा हूँ यहाँ दिल्ली में और ये YouTube कहाँ है भाई? हमारा जो YouTube से एग्रीमेंट होता है वो YouTube से कहाँ से होता है भाई? YouTube तो दिल्ली में भी हो सकती है, पंजाब में भी हो सकती है, मुंबई में भी हो सकती है, सिंगापुर में भी हो सकती है, आयरलैंड में भी हो सकती है, यूएसए में भी हो सकती है। लेकिन जब आप कपिल जैन का एग्रीमेंट चेक करोगे YouTube से, जो कि गूगल एडसेंस के साथ होता है, वो एग्रीमेंट इंडिया से बाहर का होता है। अगर मेरा एग्रीमेंट इंडिया से बाहर का है तो अब यहाँ पर हमें यह समझना है कि ये वाली सर्विस मेरी हो गई इंटर स्टेट सर्विस। क्या बोलते हैं हम इसे? Inter state service. अब इंटर स्टेट सर्विस अगर मैं दे रहा हूं तो क्या मुझे रजिस्ट्रेशन कराना है? तो भैया सेक्शन 24, सेक्शन 24 ये कहता है अगर आप इंटर स्टेट सर्विस देते हो तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना है। लेकिन इसके अंदर एक नोटिफिकेशन आई थी जो कि सेक्शन 23 ने निकाली थी और ये कहा था कि अगर आपकी टर्नओवर अप टू रुपीज अप टू रुपीज ट्वेंटी लाख रुपीज है तो आपको रजिस्ट्रेशन नहीं कराना। तो अब यहाँ पर समझो, अगर मैं YouTube को सर्विस दे रहा हूँ और YouTube को सर्विस देने के साथ साथ और भी सर्विसेज दे रहा हूँ और मेरी अगर अप टू ट्वेंटी लाख रुपीस तक है एग्रीगेट टर्नओवर, तो मुझे रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, मैं लायबल नहीं हूँ GST देने के लिए। तो यहाँ पर वो व्यक्ति याद रखें जिन्हें YouTube से INCOME आ रही है up to twenty lakh, up to twenty lakh अगर INCOME आ रही है, बाकी इनकमों को ऐड करते हुए, जैसे मैं पढ़ाता हूँ, मुझे पढ़ाने से भी INCOME आती है, पेन ड्राइव से भी INCOME आती है। मान लो पेन ड्राइव से INCOME आ गई चौदह लाख और YOUTUBE से INCOME आ गई पाँच लाख, तो टोटल उन्नीस लाख रुपए की INCOME आ गई, तो मुझे कोई रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, कोई टैक्स नहीं देना। अब हम बात करते हैं आगे की। अब ऐसा हुआ कि भाई मैं GST में रजिस्टर्ड हूँ और GST में रजिस्टर्ड होने के साथ साथ मेरी टर्नओवर चौबीस लाख है और मुझे उस केस में YOUTUBE से INCOME आई पाँच लाख। अब क्या होगा? अब इस बात को समझो, अब आपको पाँच लाख की जो INCOME आई है, क्योंकि आपकी एग्रीगेट टर्नओवर बीस लाख है, आपकी एग्रीगेट टर्नओवर बीस लाख है, you are liable for registration, आप GST में रजिस्टर्ड हो गए, तो सर क्या सर इस पांच लाख रुपए में मुझे GST पे करना पड़ेगा? भैया ध्यान से सुनो, अब इस बात को समझना, अगर मैं YOUTUBE को कोई सर्विस दे रहा हूं, इस सर्विस को बोलते हैं एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस। क्या बोलेंगे जी? एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस। मैंने सर्विस का एक्सपोर्ट किया। अब मैं अगर सर्विस का एक्सपोर्ट करता हूं और ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई कर देता हूं, कौन सी कंडीशन? जो लिखी गई है सेक्शन टू सबसेक्शन सिक्स ऑफ IGST में। हम क्या बनाना चाह रहे हैं? हम इसे एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि अगर मेरी ये सर्विस एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो गई तो मेरे ऊपर GST नहीं लगेगा। अब देखते हैं एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस बनेगा या नहीं बनेगा। अब बताओ सप्लायर इंडिया में है या नहीं है? हाँ सर, सप्लायर तो इंडिया में है। अब बताओ रिसिपिएंट इंडिया से आउटसाइड है या नहीं है? अगर आपका एग्रीमेंट यूएसए से हो रखा है, सिंगापुर से हो रखा है, आयरलैंड से हो रखा है, तो इसका मतलब आप सर्विस YouTube आयरलैंड को दे रहे हो, YouTube सिंगापुर को दे रहे हो, इसका मतलब रिसिपिएंट जो है लोकेटेड आउटसाइड इंडिया है। अब प्लेस ऑफ सप्लाई क्या है भाई? इस वाले केस में क्या है? प्लेस ऑफ सप्लाई इंडिया से बाहर है। तो इसका मतलब क्या हुआ, मेरे को YouTube से जो पैसा आता है वो मेरे फॉरेन कन्वर्टेबल में आता है। अगर आपने देखा होगा जब YouTube से पैसा आता है तो बैंक से आपको मेल आती है कि भाई आपके अकाउंट में दो सौ बीस डॉलर आ रहे हैं, चार सौ डॉलर आ रहे हैं, और आपका बैंक आपको एफ आई आर सी भी देता है। तो इसका मतलब YouTube को दी जाने वाली सर्विस मेरी एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो गई। तो अगर वो एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो गई तो सेक्शन सोलह, सेक्शन सोलह जो IGST का है वो कहता है कि भाई एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस वाले केस में अगर आप एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहे हो तो दो तरीके से आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, या तो एल यू टी ले दो, ठीक है ना। एलयूटी दोगे तो एलयूटी लेने के बाद आप एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस करते रहो, थ्री बी के अंदर जीरो रेटेड सप्लाई में दिखाते रहो, GSTR-1 के अंदर एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस में दिखाते हो रहो, हम आपसे कोई भी टैक्स नहीं लेंगे। या दूसरा तरीका, एलयूटी अगर आप नहीं लेते हो तो विद पेमेंट ऑफ टैक्स कर दो, और विद पेमेंट ऑफ टैक्स करने के बाद, विद पेमेंट ऑफ टैक्स करने के बाद आप अपना IGST रिफंड ले लेना। अब आपका क्वेश्चन ये होगा, सर टैक्स किस अमाउंट पे लगाए, हमें तो पता ही नहीं है। तो भैया ध्यान रखो, जब YouTube से आपको एडसेंस आता है तो वहां पर आपको दिखा दिया जाता है कि इस महीने आपको 220 डॉलर मिलेंगे। तो जितने डॉलर ये आपको आते हैं, हमेशा ये मान के चलो ये एक इंक्लूसिव ऑफ टैक्स है, आपको इसका इनवॉइस बनाना पड़ेगा। कई लोग कहते हैं सर हम इसका इनवॉइस क्यों बनाएं, लेकिन मेरा मानना है इसका इनवॉइस बनाना पड़ेगा। सेक्शन 31 ये कहता है कि आपको इसका इनवॉइस बनाना पड़ेगा। तो सर इनवॉइस हम क्या यूट्यूब को दे, भाई यूट्यूब इनवॉइस मांगे या ना मांगे, आपको इनवॉइस बनाकर अपने पास रखना पड़ेगा। और आपकी ये जो 220 डॉलर की सर्विस है ये आपको थ्री बी में भी दिखानी पड़ेगी, GSTR-1 में भी दिखानी पड़ेगी। हालांकि इस पर टैक्स नहीं आएगा क्योंकि ये जीरो रेटेड सप्लाई बन गई है। या तो आप इसे विद पेमेंट ऑफ टैक्स करेंगे या इसे विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स करेंगे। लेकिन अगर आपकी टर्नओवर 20 लाख से कम है तो आपको इसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा कि भाई यूट्यूब की INCOME पर कैसे टैक्स लगेगा। अच्छा, एक खुशखबरी आप लोगों के लिए बता दूं, जो भी हमारे पेन ड्राइव मेंबर्स है पूरे इंडिया के अंदर, अब की बार हमने क्या सोचा है, जैसे हमने आज यूट्यूब को पकड़कर टैक्स लगाने की बात कही, तो हमने ऐसे लगभग 10 टॉपिक पे बात कर रहे हैं कि भाई हॉस्पिटल के केस में GST कैसे लगेगा, रेस्टोरेंट्स के केस में GST कैसे लगेगा, रियल एस्टेट के केस में GST कैसे लगेगा, चैरिटेबल ट्रस्ट के केस में GST कैसे लगेगा, एक्सपोर्ट के केस में कैसे लगेगा, एससीजेड के केस में कैसे लगेगा, कॉन्ट्रैक्टर के केस में कैसे लगेगा। तो इस पर हम एक सेपरेट वीडियो बनाने वाले हैं और ये जो वीडियोस बनेंगी ये सारी क्लासेस हम अपने पेन ड्राइव मेंबर्स को देंगे। उसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना। अगर आपकी पेन ड्राइव चल रही है, चाहे 6 महीने की हो चाहे 1 साल की हो, उसमें ये अपडेट्स आते रहेंगे। तो अगर किसी की पेन ड्राइव अभी एक्सपायर हो गई है वो अपनी पेन ड्राइव को रिन्यू करा ले, और अगर अभी तक पेन ड्राइव नहीं ली है तो ये ले ले, क्योंकि अब की बार हम पेन ड्राइव में ये चीज़ें ऐड करने वाले, मतलब कि आपको इंडस्ट्री वाइड एक्सपर्टाइज बनाने की कोशिश है कि हर इंडस्ट्रीज के बारे में आपको नॉलेज हो जाए। अगर किसी ने अभी तक इस पेन ड्राइव का लाभ नहीं उठाया है तो आप ले सकते हैं। सर इसमें कितने घंटे का कोर्स होता है? इसमें भैया लगभग 150 घंटे का कोर्स होता है। तो अगर आपने अभी तक नहीं लिया है तो आप सब्सक्राइब करा ले। और क्या ऐसे टॉपिक हम अपनी मैगजीन में दे जो हमारा जुलाई एडिशन आने वाला है, क्या हम उसमें ऐसा टॉपिक दे या नहीं दे? और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ क्या आपको हमारी मैगजीन की कॉपी मिल गई, अगर मिल गई तो आपको कैसी लगी। अगर किसी ने अभी तक मैगजीन को सब्सक्राइब नहीं कराया है तो हमारे जो ये व्हाट्सअप के नंबर है इस पर आप सैंपल कॉपी भी मांग सकते हैं और आप अपनी मैगजीन को सब्सक्राइब भी करा सकते हैं। अगर हमारी पेन ड्राइव लेनी है तो ये एक बहुत बढ़िया टाइम है, आप इसे लीजिए और इसे इंजॉय कीजिए। इसमें अब की बार हम इंडस्ट्री वाइज टॉपिक भी ऐड करने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि हम अपने जुलाई एडिशन में क्या-क्या टॉपिक डालें और अपनी पेन ड्राइव के अंदर और क्या-क्या नए-नए टॉपिक डालें। इस वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ और आशा करता हूँ आपको YOUTUBE की INCOME के ऊपर क्या टैक्सेशन होगा GST में वो पता लग गया होगा। Thank you for watching.